Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए एकदम नए और टेस्टी पराठे की रेसिपी लेकर आई हूँ। आप इसे एक बार खा लेंगे ना तो रोज़ खाने का मन करेगा। बनाना बहुत आसान है और जो मसाले हैं या जो भी चीज़ें हमने यूज़ की हैं उसके लिए आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। आप एक बार ही सही बट इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले डो लगा लेते हैं। हमने गेहूँ का आटा लिया, इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और सिंपली जैसे हम रेगुलर में डो लगाते हैं वैसे लगाएंगे। देखिए, जब भी stuff paratha बनाते हैं ना, उसका डो रेगुलर से थोड़ा सा लूज़ लगता है ताकि जो फिलिंग है वो बाहर ना निकले। तो यहाँ पर ये डो अच्छे से लगकर तैयार हो गया। बस आप उसे अच्छे से नीट ज़रूर कर लेना ताकि पराठे अच्छे से बनते हैं। अब इस पर हम हल्का सा ऑयल का हाथ लगा देते हैं ताकि ये ड्राई ना हो। पाँच मिनट के लिए इसको हम इसी तरीके से रख देते हैं। एक बाउल में आपको लेना है शिमला मिर्च। तो हमने एक शिमला मिर्च ली है जिसे हमने इस तरीके से कट कर लिया है। ज़्यादा थिक आपको नहीं करना है। और आधा कप आपको Corn लेने हैं। Corn को यूज़ करने से पहले पाँच मिनट पानी में उबाल लेना। और एक छोटा आलू और एक हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई। यहाँ पर आपके पास में Cheese क्यूब रहता है तो वो आपको एक लेना है। नहीं है तो फिर स्लाइस ले सकते हो, उसको थोड़ा थोड़ा कट करके या फिर ऐसे ही तोड़ के भी आप डाल सकते हो। अब हमें इसे कद्दूकस करना है तो इसे हम इसमें अच्छे से कर लेते हैं। एक Cheese क्यूब इसमें ज़्यादा नहीं रहता है, यदि आप स्लाइस लें तो फिर एक स्लाइस से भी आपका काम हो जाएगा। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा Red Chilly Powder, मसाले इसमें ज़्यादा नहीं डलते हैं, और आधा चम्मच धनिया पाउडर, इसमें थोड़ा सा Aamchoor Powder, नमक स्वाद अनुसार। देखिए Cheese में नमक होता है ना, तो नमक आप उसी हिसाब से डालें। थोड़ा सा Garam masala, थोड़ा सा भुना हुआ Jeera Powder और थोड़ा सा Chaat masala. Chaat masala में भी नमक होता है ना, तो नमक आप उसी हिसाब से लें। अब इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप यदि हाथ से मिक्स करेंगे ना तो वो अच्छे से हो जाएगा। जो भी आलू के बड़े टुकड़े रहते हैं ना, उसे भी आप अच्छे से मैश कर लेना। और यहाँ पर ये हमारा मसाला बनकर तैयार हो गया है। अभी साइड में रखते हैं। अब यहाँ पर आपको डो लेना है, तो डो आपको ज़्यादा लेना है। और यहाँ पर इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगा के आपको इसे हल्का सा बेल लेना है। देखिए आपको दिखने में ज़्यादा लगेगा, बट ये इतना नहीं है क्योंकि हम एक ही पराठा बना रहे हैं। जैसे कि स्ट्रीट पर बनता है ना एक ह्यूज पराठा, वैसा ही बनाएंगे। अब आपको सिंपली इसमें इस फिलिंग को रखना है, हल्का सा प्रेस करना है और इसके किनारे को आपको इस तरीके से बंद करना है। हाथों पर इस तरीके से घुमा के करते जाना, आराम से ये बंद हो जाता है। और इसमें ऐसा नहीं है हमने डो ज़्यादा लिया है, इसमें जो हमने स्टफिंग ली है ना वो ज़्यादा है, बल्कि ये इतना नहीं है। उसके हिसाब से आप इसे अच्छे से बंद कर दें ताकि बेलते वक्त खुले ना। और ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा सा सूखा आटा लेके आप इसे बेल कर तैयार कर लेना।
देखिए, मैंने इस तरीके से बनाया, ज़रूरी नहीं है आपको एक ही बनाना है इतने में, आप चाहें तो दो या तीन भी बना सकते हैं। अब आपको ज़्यादा प्रेशर के साथ में इसको नहीं बेलना है, थोड़ा थोड़ा सा सूखा आटा बीच में लगाकर सिंपली आपको इसे इस तरीके से बेलना है। फिलिंग बाहर ना निकले, यदि डो टाइट होगा ना तो फिलिंग बाहर निकलेगी जो आप इसको बेलेंगे। तो डो भी आप हल्का सा लूज़ रखना और एक जैसा आपको इसे बेल कर तैयार करना है। आप देखेंगे हमने इसे इतना थिक रखा है, ज़्यादा भी नहीं है इतना, तो रेगुलर में आप पराठा बनाते हो स्टफ वाला तो वो भी होता है। अब सिंपली आपको इसे तवे पर डाल देना है और ज़रूरी नहीं है कि आपको इसे नॉनस्टिक तवे पर ही सेकना है। आप लोहे के तवे पर भी पहले हल्का सा ऑयल लगा लेना ताकि इसमें Cheese है ना तो वो तवे पर चिपकेगा नहीं। अब इस पर सिंपली आप चाहें तो ऑयल में, चाहे तो बटर में, चाहे तो घी में इसको सेक सकते हैं। मीडियम फ्लेम पर इसको सेकना और अच्छे से आप इसको सेकने देना। ये थोड़ा सा हैवी हो जाता है तो फिर आप इसे आराम से पलटना, इस तरीके से चिमटे की हेल्प से आराम से हो जाता है। और हल्का हल्का प्रेस करते हुए जैसे आप पराठा बनाते हैं वैसे ही आपको इसे बनाना है। तो यहाँ पर ये पराठा हमारा दोनों साइड से सिक कर तैयार हो गया है। इसे हम सर्व करेंगे। आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, चाहें तो आप इसे इस तरीके से कट करके भी सर्व कर सकते हैं। वो थोड़ा सा ट्रायंगल शेप में दिखने में अच्छा लगता है, टेस्ट वही आना है तो आप जैसे चाहें वैसे इसको सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप चाहें तो इसे मसाला दही के साथ में, चटनी के साथ में सर्व कर सकते हैं, या फिर सिंपली ऐसे भी खा सकते हैं बटर के साथ में। देखिए, स्टफ़ पराठे कई तरीके से बनते हैं और आपने कई तरीके के पराठे खाए भी होंगे, बट एक बार आप इस पराठे को ज़रूर ट्राई करना। आपने जो भी पराठे ट्राई करे होंगे ना, इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ ये तैयार हो गया है हमारा stuff paratha. आप इस पराठे की रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना और यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें। इस ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर करना, रेसिपी पसंद आए तो कमेंट करके बताना। Thank you.